देश और दुनिया की खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और लेटस्ट खबरे सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन को हिट करना न भूले दिवाली पर जलाएं इस तेल का दीपक मा लक्षमी जम कर करेंगी पैसों की बारिश वैसे तो आप रोजाना की पूजा में घीया सरसों के तेल का दीपक जलाते हैं और दिवाली पूजन के समय भी यही करते हैं लेकिन जिस तेल के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं दिवाली पर उसका दिया जलाने का विशेश महत्व है इस तेल का दिया जलाना कई मायनों में फायदे मंद है रोजाना चाहे किसी भी तेल का दिया जलाएं लेकिन दिवाली पूजन के समय इस तेल का एक दीपक जलाकर आप कई कश्टों से छुटकारा पा सकते हैं आईए जानते हैं इस तेल की विशेशताएं और इससे जुड़ी 10 बातें 1. वैसे तो दिवाली के दिन मिट्टी के दियों का विशेश महत्व है और मिट्टी के दिये घीव सरसों का तेल डाल कर जलाए जाते हैं 2. दिवाली पर जिस तेल का दिया जलाने की हम बात कर रहे हैं वह अलसी के तेल का दिया है जिसे दिवाली के दिन जलाने का विशेश महत्व है। इस तेल को फ्लेक्स सीड ओल या लीन सीड ओल भी कहते हैं। 3. कहा जाता है कि अलसी के तेल का दीपक जलाने से आपके उपर राहू और केतु की अशुब दृष्टी शांथ होती है और इसके प्रभाव को कम करने में सहायता मिलती है. 4. अलसी के तेल का दीपक दिवाली के दिन जलाने से इसके उत्तम परिनाम बहुत ही जल्द नजर आने शुरू हो जाते हैं. 5. अलसी के तेल का दीपक दिवाली पर जलाने से मा लक्षमी प्रसन होकर सभी प्रकार की आर्थिक तंगी दूर करती है और खुले मन से पैसों की बारिश करती है 6. अगर दिवाली के दिन आटे के दिये में अलसी का तेल डाल कर दिया जलाया जाए तो इससे बढ़िया बात कोई नहीं हो सकती है क्यूंकि आटे का दीपक सिध्धी पाने हितु उत्तम माना जाता है 7. याद रखें दिवाली के दिन चार मुखी दीपक में अलसी के तेल का दिया जलाने से हनुमान जी की कृपा आपके उपर सदैव बनी रहती है 8. अलसी के बीच सेहत के लिहाज से भी काफी अच्छे माने जाते हैं और इसके बीच का सेवन शरीर को स्वस्थ बनाता है 5. अलसी के बीच में का सेवस्थ बनाता है